हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो सेकंड टी ट्वेंटी रहेगा। फर्स्ट टी ट्वेंटी आप सबने देखा कि भाई काफ़ी सारे प्लेयर्स फ्लॉप हुए, बट बॉलिंग से कहीं ना कहीं इंडिया जो है जीत गई उस मैच को। बट इस मैच में क्या होगा, क्योंकि ये जिस मैच पर ग्राउंड है ना वहाँ पर बहुत ज़्यादा मैचेस नहीं खेले गए हैं और काफ़ी सारे प्लेयर्स को रिकॉर्ड आपको मैं बोलूँगा कि थोड़ा सरप्राइज़ कर सकते हैं कि कैसे है कैसे नहीं है। तो सब चीज़ें करेंगे डिस्कस, वीडियो को पूरा आखिर तक देखते रहना क्योंकि वीडियो देखने के बाद में आज एक ज़बरदस्त मोली की टीम आपके बनने वाली है और साथ ही साथ आपके ग्रैंड लीग जीतने के चांसेस भी आज के लिए बनेंगे। कैसे आप वो बड़ा वाला ग्रैंड लीग विनिंग अमाउंट जीत सकते हैं ना, कौन से प्लेयर्स उसके लिए ट्राई करने चाहिए, सब चीज़ें डिस्कस की है। तो वीडियो को पूरा आपको आखिर तक देखना है, आखिर तक देखोगे तो कहीं भी कोई भी चीज़ आ, मैं बोलूँगा मिस नहीं करोगे ना तो स्मॉली की टीम सही से बना पाओगे। एंड uh, बाकी उसके अलावा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है वो बिल्कुल ही आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। और एक और चीज़ है वो क्या है कि भाई जब मैच इंडिया का हो और आपके लिए हम चमचमाती हुई गाड़ी ना लाएँ तो फिर कैसे काम चल पाएगा। तो उसी चीज़ को लेकर बात करेंगे आगे कि कैसे आप एक बढ़िया एसयूवी जीत सकते हो इस वीडियो को देखकर। बस आपको वीडियो आगे तक देखोगे तो पता चलेगा। बात करते हुए अपने सीधे मैच की, बट उससे पहले एक और चीज़ है कि Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, अपडेट्स गिव अवे सब चीज़ें वहाँ पर आती है आपके लिए। देखो बात करते हैं इधर से हम अपने मैच की, तो थर्सडे फाइव फिफ्थ ऑफ जनवरी सात बजे रहेगी इस मैच की हेडलाइन। Maharashtra क्रिकेट एसोसिएशन Pune में ये जो मैच है वो खेला जाएगा, जहां पर अगर मैं बात करूं तो बहुत ज़्यादा ना जो इंटरनेशनल मैचेस है वो नहीं खेले गए, डोमेस्टिक मैचेस काफ़ी खेले गए, मतलब आईपीएल के हुए या फिर जो वुमेंस आईपीएल होता है वो मैचेस यहाँ पर बहुत खेले गए हैं। बट इंटरनेशनल मैचेस सिर्फ तीन है, जिसमें एक जीता है बैटिंग सेकंड ने, दो जीते यहाँ से बैटिंग सॉरी एक जीता है बैटिंग फर्स्ट ने, दो जीते यहाँ से बैटिंग सेकंड ने, एंड 153 का यहाँ पर एवरेज स्कोर रहता है। उसके बाद में जब हम बात करते हैं नेक्स्ट निकल करके इस वेन्यू पर, देखो मैचेस जब हम देखें तो इसमें पेसर्स और स्पिनर्स का एक बार रोल भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि देखो ड्यू फैक्टर रहेगा और तो कहीं ना कहीं स्पिनर्स को थोड़ा सा दिक्कत तो होगी, क्योंकि अभी ऐसा है कि अपन के चल रही सर्दी, बढ़िया से ड्यू फैक्टर तो मिलेगा देखने को, तो वही चीज़ है। बाकी फिर भी मैं अगर आपको स्कोर बताऊं तो यहाँ पर आप देखोगे पिछले जो आईपीएल के मैचेस है जो कि हुए थे मई में, ठीक है, मई में जो खेले गए थे, बैटिंग फर्स्ट भाई लगातार यहाँ पर विन कर रही थी। फोर्टीन ऑफ मे के के आर ने बनाया 177, एस आर एच 123 पर ही रुक गई। विकेट जो थे वो पेसर्स के 12 विकेट थे, स्पिनर्स के उधर से सॉरी दो विकेट थे। सेवन्थ ऑफ मे को मैच हुआ, लखनऊ ने 176 बनाए, के के आर को इन्होंने 101 पर ही रोक दिया और पेसर्स के थे भाई 12 विकेट, स्पिनर्स के यहाँ पर आपको वापस दो विकेट देखने को मिले।
उसके बाद में टेंथ ऑफ मे को एक बीच में मैच था जिसमें कि गुजरात ने बनाए 144 और उन्होंने लखनऊ को 82 रन पर ही रोक दिया। विकेट्स की बात की जाए भाई 7 विकेट इधर से जो है पेसर्स के थे, 6 विकेट स्पिनर्स के थे। स्पेशली सेकंड इनिंग में जो स्पिनर्स है पहले यहाँ पर विकेट्स ले रहे थे, बट आज के लिए लेना थोड़ा मुश्किल होगा ड्यू फैक्टर की वजह से। फोर्थ ऑफ मे को मैच हुआ, आरसीबी ने बनाए 173, सीएसके को रोक दिया गया 160 पर ही, ठीक है। उसमें भी अगर विकेट्स की बात की जाए तो 5 विकेट पेसर्स के तो 9 विकेट स्पिनर्स के थे। और इससे पहले के भी जो मैचेस है, इससे पहले के भी जो एक दो मैचेस है ना, वो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने ही जीते। मतलब कि फोर्थ ऑफ मे से पहले एक मैच था, सीएसके ने वो विन किया था, बैटिंग फर्स्ट, बैटिंग फर्स्ट करता है तो उन्होंने बनाए थे 200 के तकरीबन और दूसरी टीम को कम पर ही रोक दिया गया था। तो वही बात है, फर्स्ट बैटिंग यहाँ पर विन कर रही थी मई तक तो, बट यहाँ पर मैं मानूंगा कि भाई बैटिंग सेकंड का भी विन करना कहीं ना कहीं आ, बनेगा। क्यों? वो सिर्फ एक ड्यू फैक्टर एक दिक्कत आएगी, बॉल ग्रिप करने मुश्किल होगी और रन वगैरह बनने वाले हैं यहाँ पर, तो इस वजह से बाकी बैटिंग फर्स्ट को स्टिल मैं बोलूँगा कि प्रेफरेंस देकर चलना, उतना भी एकदम ऐसा मत कर देना कि बैटिंग फर्स्ट तो क्या ही है, चेज करने वाली टीम ही जीतेगी, आ, क्योंकि पिछले मैच में नहीं जीत पाई थी। पिछले आ, चार मैचेस की बात करें, उन्नीस विकेट स्पिनर्स के हैं, छत्तीस विकेट पेसर्स के देखने को मिलते हैं। स्पेशली जो स्पिनर्स है वो सेकंड इनिंग में थोड़े से ज़्यादा विकेट इधर निकाले हैं, पंद्रह विकेट पेसर्स के और इक्कीस विकेट सेकंड इनिंग में आपको पेसर्स के देखने को मिलते हैं। फर्स्ट इनिंग में है पंद्रह। बात करते हैं अब आपकी गाड़ी की कि भाई आप गाड़ी चमचमाती हुई जीत कैसे सकते हो। देखो कैसे जीत सकते हो, लिंक ना मैंने एक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है My11Circle का, वहाँ से वो जाकर आपको डाउनलोड करना है और My11Circle में India vs Srilanka के मैच में जाके आपको मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, जहाँ पर आप ना ये एक बढ़िया चमचमाती हुई गाड़ी जीत सकते हो और साल के शुरुआत में ही आपके घर बढ़िया से एक थार आ सकता, सॉरी एस यू वी आ सकती है, ठीक है। तो ये ज़रूर ध्यान में रखो। बाकी उसके साथ ही साथ 20% एक्स्ट्रा कैश का भी हमने इंतजाम आपके लिए करा रखा है, तो जब भी आप कोई भी अमाउंट डिपॉजिट करोगे तो उसके साथ में आपको 20% एक्स्ट्रा कैश जो है वो मिलेगा। तो इस मौके का फ़ायदा बिल्कुल से पूरा पूरा उठा लो, कहीं भी छोड़ना मत। साल के शुरुआत में यार आपको गाड़ी जीतने का मौका मिल रहा है एकदम नहीं, आ, तो कैसे छोड़ना चाहिए। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहीं से डाउनलोड करना और उसके बाद में ही आप जो है मैं कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश का फ़ायदा आपको तभी मिलेगा। बाकी बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की कि इंडिया की जो प्लेइंग इलेवन है वो क्या रह सकती है। अब इंडिया की प्लेइंग इलेवन मेरे को लगता नहीं कि कोई भी चेंज होने वाला है, बट हो भी सकता है। यहाँ पर लाइक हर्षल पटेल हो या उमरान मलिक हो, उसकी जगह पर दे सकते हैं अर्शदीप सिंह को मौका, बट अभी जहाँ तक मेरे को लगता है भाई मावी, उमरान मलिक और हर्षल पटेल के साथ में ही टीम जो कंटिन्यू करेगी। बाकी शुभमन गिल ने बनाए थे पिछले मैच में सात, हालांकि फॉर्म शुभमन गिल की भी अच्छी चल रही है, कोई ख़राब नहीं है। ईशान किशन ने जो ओडीआई में बनाए थे उसके बाद से ये मैच खेला और बनाए बढ़िया से थर्टी सेवन। एक मैं बोलूँगा ईशान किशन रहे थे यहाँ से, फिर उसके बाद में दीपक हुड्डा, अक्षर पटेल की बदौलत ही टीम एक सौ साठ पहुँच पाई थी।
आ, बाकी उसके बाद में सूर्य कुमार यादव फ्लॉप हुए, संजू सैमसन तो देखो बाहर हो चुके हैं, क्योंकि जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक संजू सैमसन की फिर न्यूज़ आई थी कि ये हो चुके हैं बाहर, इनकी जगह पर जितेश शर्मा को एज अ रिप्लेसमेंट लिया गया है। बट जो मेरे को लगता है कि संजू सैमसन की जगह पर जितेश शर्मा नहीं आएंगे टीम में, कौन आने वाला है? यहाँ से राहुल त्रिपाठी आ सकते हैं। अब आने को तो गायकवाड़ भी आ सकता है, बट गायकवाड़ को चाहिए फिर ओपनिंग स्लॉट, जो कि शुभमन गिल अभी खाली कर नहीं सकते हैं जहाँ तक मेरे को लगता है। बाकी हो सकता है ऋतुराज गायकवाड़ को शुभमन गिल की जगह ओपनिंग करा दी जाए, बट वो मेरे को लगता है थर्ड मैच में एक्सपेरिमेंट किया जाएगा। सेकंड में आई थिंक गिल ही खेलेंगे। बाकी संजू सैमसन की जगह पर आपको राहुल त्रिपाठी आते हुए दिखेंगे यहाँ पर, सैमसन नहीं खेलने वाले हैं, बाहर हो चुके हैं सीरीज से। उसके बाद में हार्दिक पांड्या जिन्होंने बनाए थे उनतीस, जीरो विकेट और तीन ओवर डाले थे, जिसमें कि विकेट उनको नहीं मिला था। दीपक हुड्डा ने संभाली इनिंग, इकतालीस बनाए हुए, नीचे आकर बढ़िया काम किया था। अक्षर पटेल ने इकतीस रन, बट विकेट इनको भी नहीं मिला था। हर्षल पटेल के दो विकेट थे, उमरान मलिक के दो विकेट थे, शिवम मावी बहुत ज़्यादा बढ़िया बॉलिंग करके गए थे और चार विकेट इन्होंने निकाले थे। और उसके बाद में चहल थे जिनसे सिर्फ दो ओवर कराए गए एंड तकरीबन इनको तेरह के रन रेट से जहाँ तक मेरे को याद है रन पड़े थे। तो ये रहेगी आज के लिए टीम, जिसमें चेंज वगैरह की उम्मीद है नहीं, सिर्फ एक संजू सैमसन का एक वो फोर्सफुली चेंज हो सकता है यहाँ पर, जिसमें कि राहुल त्रिपाठी आ सकते हैं टीम में। आ, बाकी उसके अलावा पिछले मैच में देखो सूर्य कुमार यादव एक तरह के फ्लॉप रहे थे, आ, बट इस मैच में कहीं ना कहीं थोड़ी अच्छी इनिंग की मेरे को सूर्य कुमार यादव से ना उम्मीद यहाँ पर रहेगी। बाकी पूरे पूरे ओवर कौन कराएगा वो भी एक इंपॉर्टेंट बनता है, वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पर हर्षल पटेल हुए, उमरान मलिक हुए और शिवम मावी। मेरे ख्याल से चार चार ओवर आपको ना ये तीनों बॉलर पूरे डालते हुए दिखेंगे, जिसमें शुरुआत में आपको शिवम मावी देखने को मिल जाएंगे, उमरान मलिक देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब बात की जाए बाकी के जो आठ ओवर बच गए वो कौन डालने वाला है। बाकी के आठ ओवर जो है वो अक्षर पटेल, युजवेंद्र चहल और यहाँ से हार्दिक पांड्या में डिवाइड होने वाले हैं, जिसमें कि पिछली बार क्या हुआ था, तीन तीन तो डाल गए थे हार्दिक पांड्या और अक्षर पटेल, दो डाले थे चहल ने। तो अब यही तीन प्लेयर है जिनके अंदर ना आठ ओवर डिवाइड होने वाले हैं, बाकी के बारह ये तीन पेस बॉलर्स कराएंगे। और डेथ बॉलिंग जो है उसमें डेथ बॉलिंग में आपको उमरान मलिक एक तो देखने को मिल जाएंगे, एक हर्षल पटेल आपको देखने को मिलेंगे। बाकी डेथ बॉलिंग क्या है कि वो सिचुएशन के हिसाब से मैनेज होता रहता है, मतलब चेंज होता रहता है, जो कि जैसे आप देखा होगा पिछले मैच में अक्षर पटेल डाल गए थे, तो वही चीज़ है। उसके बाद वो बात करें श्रीलंका की टीम की, तो इनकी टीम में भी एक चेंज कहीं ना कहीं आपको होता हुआ दिख सकता है, जिसमें कि एक ये रह सकता है कसुन रजीता, इनको मेरे को लग रहा है वापस से रन पड़ेंगे। पिछले मैच में बोला था पचास कर सकते हैं भाई, ये चार ओवर में सैंतालीस रन पड़ गए थे इनको चार ओवर में। उसके बाद आ, बाकी शुरुआत से देखें तो कुशल मेंडिस, पाथुम निशानका आपको देखने को मिलेंगे। पाथुम निशानका की शुरुआत उतनी अच्छी रही नहीं, सिर्फ एक बनाकर गए थे। बाकी कुशल मेंडिस ने बनाए अट्ठाईस, उसके बाद में धनंजय डी सिल्वा से एक ही ओवर कराया गया था, एक विकेट निकाला, आठ रन बनाए। चरित असलंका बारह, उसके बाद में राजपक्षा ने बनाए दस, Dasun Shanaka as usual against India अच्छा करता है और रन बनाकर भी गया पैंतालीस। उसके बाद में वानिंदु हसरंगा जो थे इक्कीस रन देकर इन्होंने एक विकेट निकाला। उसके बाद में चमिका करुणारत्ने एक विकेट के साथ में थे, मधुशंका ने एक लिया, तीक्षणा का एक विकेट था और रजीता ने चार ओवर में दिया सैंतालीस रन, विकेट इनके नाम आया नहीं। तो ये रहेगी श्रीलंका की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब इसमें भी ना पूरे पूरे ओवर की वो एक बात आ जाती है, क्योंकि पिछले मैच में क्या हुआ था, इन्होंने भी छह बॉलर यूज़ किए थे, जिसमें एक ओवर धनंजय डी सिल्वा से डलवाया गया था। बाकी उसके अलावा जो मेरे को लगता है देखो यहाँ से हसरंगा हुए, मधुशंका हुए और तीक्षणा हुए, ये तो भाई पूरे चार ओवर आपको डालते हुए यहाँ से ना दिख सकते हैं, चार चार बारह, ठीक है। उसके बाद में रजीता से भी ना मार पड़ रही थी बट फिर भी ओवर पूरे कराए गए इनसे, और धन उसको नहीं दिया गया धनंजय डी सिल्वा को सेकंड ओवर। बाकी हो सकता है वापस से ये भी चार ओवर आपको पूरे कराते हुए दिख जाए, या इनकी जगह पर अगर और कोई प्लेयर खेलता है तो उससे आपको होते हुए दिख सकते हैं, क्योंकि इनके पास में ऑप्शन ना काफ़ी सारे अवेलेबल है, काफ़ी बड़ा स्कोर ये लाए हैं इस वजह से। बाकी उसके अलावा अब आते हैं नेक्स्ट निकल कर बेंच प्लेयर भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो बेंच प्लेयर में बात कीजिए श्रीलंका की तरफ से जो मैं आपको चेंज की बता रहा था, तो उसमें क्या है कि लहिरू कुमारा आ सकते हैं, जिनकी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो पिछले चार मैचेस में छः विकेट है, दो में विकेट लेस है। और उसके अलावा प्रमोद मधुशन भी है इनके पास में, जो पिछले दो मैच से तो विकेट लेस रहे हैं बट स्टिल बॉलर काफ़ी अच्छे हैं, तीन विकेट और एक विकेट उससे पहले के मैचेस में इन्होंने ले रखी है। और जहाँ तक मेरे को लगता है सिर्फ यही दो बॉलर आ सकते हैं भाई, स्पिनर को ये ऐड करेंगे नहीं। आ, बाकी तुषारा हो सकता है इनको भी मौका दे दिया जाए, क्योंकि किसी की भी जगह बन सकती है। तीनों बॉलर्स में से किसी की भी बहुत बड़ा स्कोर लाए तो इनके खुद के अंदर इतनी कंफ्यूजन होगी। आ, बाकी समारा विक्रमा हुए, अशेन भंडारा, अविष्का फर्नांडो और यहाँ से दुनित वेलालागे के आने के चांसेस काफ़ी कम ही रहने वाले हैं। अब बात की जाए इधर से इंडियन टीम की, तो उनके पास में एक तो अर्शदीप सिंह अवेलेबल है जो किसी पेस बॉलर की जगह ही आएंगे अगर आएंगे तो। उसके बाद में गायकवाड़ है, अब गायकवाड़ को आने के लिए शुभमन गिल को हटना पड़ेगा स्पॉट से, जो मेरे को लग रहा है सेकंड मैच में तो नहीं होगा, हो सकता है शुभमन गिल अगर इस मैच में फ्लॉप हुए तो थर्ड मैच में आपको गायकवाड़ खेलते हुए दिख जाए। उसके अलावा त्रिपाठी है जो इस मैच में आने के पूरे दावेदार रहेंगे। वाशिंगटन सुंदर है, लगातार ये विकेट्स वगैरह अच्छे निकालते हुए आ रहे हैं। उसके बाद में मुकेश कुमार है जो अच्छी पेस बॉलिंग करते हैं, पिछले पांच मैच में भाई तीन बार तो विकेटलेस है, एक बार एक विकेट और एक बार दो विकेट लिया है इन्होंने अपने पांच पिछले टी ट्वेंटी मैचेस में। तो ये हो जाते हैं हमारे आज के बेंच प्लेयर। बात करें अपने वेन्यू Stats की, देखो बात जब हम करते हैं ना अपने वेन्यू Stats की, तो उसमें श्रीलंका आपको दिखती है इस ग्राउंड पर, चाहे तीन ही टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच हो, बट जिसमें से दो खेले श्रीलंका ने, एक जीते एक हारे हैं। और वहीं पर अगर इंडिया की बात की जाए उन्होंने तीनों खेले जिसमें से वो दो जीते एक हारे, और ये जो एक हारने वाला मैच है ना ये भी अगेंस्ट श्रीलंका ही हारे हुए हैं। तो ये रहेगी आज के लिए वेन्यू Stats. बात करते हैं इस वेन्यू पर आखिर रन्स किसने बनाए, क्योंकि आईपीएल मैचेस तो काफ़ी सारे हुए हैं, तो प्लेयर के Stats तो देखने को मिलते हैं, जिसमें सूर्य कुमार यादव दस मैच में थ्री फिफ्टी थ्री एवरेज है भाई पचास का, उनका इस ग्राउंड पर एवरेज रहता है पचास का, एकदम बढ़िया तरीके से रन मारते हैं। त्रिपाठी की बात की जाए तेरह मैच में टू एटी वन, ट्वेंटी थ्री का एवरेज है। बात की जाए सैमसन की, हालांकि इनको हटा देते हैं हम। गायकवाड़ की बात की जाए तो भाई तीन मैच में दो सौ बनाए गायकवाड़ ने, sixty six point six seven का उनका रन एवरेज है सॉरी। बात की जाए दीपक हुडा की, आठ मैच में वन एटी थ्री और तीस का एवरेज दीपक हुडा का भी रहता है। तो बहुत ज़्यादा अगर इंप्रेस मेरे को लगता है किसी ने किया है ना वेन्यू में, तो वो एक सूर्य कुमार यादव है, बाकी सबका रिकॉर्ड डिसेंट है। गायकवाड़ के आ, अगर खेलते हैं तो बिल्कुल आप देख सकते हो भाई सिक्सटी सिक्स का तीन मैच में दो सौ बनाए, एक में नाइन्टी नाइन और बाकी के दो मैचेस में भी अच्छा परफॉर्मेंस इनका रहा है।
उसके बाद में इधर से बात करें हमारे अपने आज के लिए जिसमें रहता है वेन्यू लीडर्स बॉलिंग सेक्शन में, तो उसमें हर्षल पटेल है छः मैच में दस विकेट के साथ में, इनके स्लोअर वन काफ़ी काम आ जाती है क्योंकि इस ग्राउंड पर। उसके बाद में हसरंगा है चार मैच में छः विकेट, जब आरसीबी की तरफ से खेले तो विकेट्स इन्होंने काफ़ी सही तरीके से निकाले इस ग्राउंड पर। तीक्षणा तीन मैच में पाँच विकेट है। उसके अलावा उमरान मलिक है तीन मैच में पाँच विकेट के साथ में। देन आते हैं चहल छः मैच में पाँच विकेट। देखो इनमें से ना सबका परफॉर्मेंस आपको सही देखने को मिलता है सिवाय किसके, एक चहल के। अगर चहल का हम एवरेज देखें और चाहे फिर स्ट्राइक रेट देखें, दोनों ही ना बाकी सबसे ख़राब है। और छः मैच में पाँच विकेट है, मतलब विकेटलेस भी बहुत गए हैं। और मैं बोलूँगा ये पिछले छः मैचेस में ना इन्होंने सिर्फ दो मैच में विकेट निकाले, बाकी के जो चार मैच रहे हैं चारों मैच विकेटलेस देखने को मिले हैं। तो कुछ ज़्यादा अच्छा ग्राउंड यहाँ पर रहता नहीं है युजवेंद्र चहल के लिए। बात की तो सत्ताईस मैचेस हो चुके हैं हेड टू हेड में, अट्ठारह जीते इंडिया ने, आठ जीते श्रीलंका ने, एक मैच नो रिजल्ट यहाँ पर रहा है। उसके अलावा जब हम नेक्स्ट निकल कर आते हैं अपने हेड टू हेड लीडर्स के ऊपर कि भाई हेड टू हेड लीडर्स की क्या कहानी है, तो उसमें दसुन शनाका वैसे ही सबसे ऊपर है, अठारह मैच में 351 एवरेज हो गया इनका 27 का। पिछले मैच में भी अच्छा किया है और रिसेंटली में ये अगेंस्ट इंडिया अच्छा करते हुए ही आ रहे हैं अगर इनको बैटिंग मिल जाती है तो, तो बिल्कुल एक एज अ डिफरेंशियल पिक जरूर कंसिडर करना इनको। उसके बाद में धनंजय डी सिल्वा है, बैटिंग से थोड़े बहुत रन डी सिल्वा ने बनाए, 38 का एवरेज है, छः मैच में 154। उसके बाद में निशान का है पाँच मैच में एक सौ उनतीस। अब निशानका का बड़ा ही सिंपल है, निशानका ने जो पाँच इनिंग आप देख रहे हो ना, पता है कैसे खेली है, एक मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, एक मैच में एकदम जीरो रन, उसके बाद एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस है, फिर एक मैच में जीरो रन, और फिर एक मैच में अच्छा है, फिर एक मैच में जीरो रन। तो वैसा चल रहा है निशान का अभी तक ना पांच मैचेस। बाकी पिछला मैच फ्लॉप हुए, मैं उम्मीद कर रहा हूँ थोड़े रन जरूर बना कर जाएंगे ये इस मैच में। As a differential grand league में सीवीसी जरूर ट्राई करूँगा, स्मॉल लीग के लिए तो उतना सजेस्टेड नहीं है निशान का। शुरुआत में खतरा बनेंगे शिवम मावी वापस से क्योंकि इनके लिए। उसके बाद में ईशान किशन है, चार मैच में एक सौ पच्चीस, 54 का एवरेज रहता है ईशान किशन का, और पिछले मैच में भी अच्छा करके गए हैं। उसके बाद में कुशल मेंडिस है, चार मैच में 151 एवरेज है 37 का, और चरित असलान का छः मैच में 115 एवरेज है 23 का। मतलब अगर आप प्लेयर शॉर्टलिस्ट करते हो तो उस केस में आपके पास में दसुन शनाका हुए, धनंजय डी सिल्वा हुए, ईशान किशन हुए, कुशल मेंडिस हुए, ये तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट जो निकल कर आ जाते हैं हेड टू हेड के मायने जब हम देखते हैं। उसके बाद में कौन से है, उसके बाद में अपना बॉलिंग सेक्शन पर रहेंगे कि भाई बॉलिंग में कौन कौन अच्छा करता है, तो उसमें सबसे ऊपर वैसे तो चहल का नाम है, बट चहल का रिसेंट थोड़ा सा दिक्कत लगा मेरे को पिछले मैच की स्पेशली बॉलिंग। उसके बाद में भी अगर इनकी आज के लिए भी सेकंड बॉलिंग आ गई ना तो बहुत ज़्यादा एक जो रिस्की पिक बनेगी, क्योंकि उस टाइम पर बहुत ही ज़्यादा ड्यू हो जाती है, ठीक है, एकदम वो बॉल ना साबुन की टिकिया जैसी हो जाती है फिर, आ, तो वैसा रहता है। आ, बाकी फर्स्ट बॉलिंग अगर करेंगे तो कहीं ना कहीं आप लेकर चल सकते हो अगर लेना चाहो तो। उसके बाद में दसुन शनाका ग्यारह मैच में बारह विकेट के साथ में, आ, हसरंगा है छः मैच में नौ विकेट, हार्दिक पांड्या दस मैच में नौ विकेट के साथ में, उसके बाद में वाशिंगटन सुंदर है सात मैच में आठ विकेट, और देन आते लहिरू कुमारा पाँच मैच में सात विकेट के साथ में, ठीक है। रन तो बहुत पड़े इनको, ट्वेंटी सेवन का एवरेज है, बट अगर स्ट्राइक रेट देखोगे तो फिफ्टीन पॉइंट सेवन, मतलब, मतलब कि हर पंद्रहवीं बॉल पर ये एक विकेट निकालते हैं अगेंस्ट इंडिया, तो वैसा इनका सीन है। तो डेफिनेटली अगर ले, लेकर चल सकते हो, अगर खेलते हैं तो लहिरू कुमारा किसकी जगह पर, रजीता की जगह पर। अब आते हैं आज के हमारे प्लेयर बैटल कौन से रहेंगे, ठीक है। प्लेयर बैटल की भी बात कर लेते हैं तो उसमें एक तो कुशल मेंडिस है जो अगेंस्ट शैल 26 बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं, और एक यहाँ से असलान का है जो अगेंस्ट शैल उनतीस बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। ये तो हो जाता है प्लेयर बैटल। अब बात करते हैं आज के लिए जो हमारा गिव अवे क्वेश्चन रहा है। गिव अवे क्वेश्चन क्या है, ईशान किशन और साथ में जो स्काई रहेंगे मतलब कि सूर्य कुमार यादव, उन दोनों के आपको जो टोटल रन्स हैं वो फटाफट से मेरे कमेंट सेक्शन में बताने बता देना, ठीक है। और कमेंट को एडिट मत करना बिल्कुल भी, कमेंट को एडिट करोगे तो फिर डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। और बहुत सारे लोग मल्टीपल कमेंट्स से भाई मल्टीपल आईडीज से कमेंट कर रहे हैं या मल्टीपल कमेंट कर रहे हैं तो वो भी मत करना। पिछले मैच में काफ़ी सारे <laughs> कमेंट्स मैंने डिस्क्वालीफाई किए थे, तो इस मैच में वैसा ना हो, तो वही एक ही कमेंट करना और उसमें आप जीतोगे। और वीडियो पूरी देखना, ठीक है, ऐसा भी मत करना सिर्फ कमेंट करके निकल लो, फिर विनर नहीं बन पाओगे अगर आपका आंसर सही भी हुआ तो। वीडियो को पूरी देखना बिना स्किप किए। बाकी जो विनर्स हैं वो आ जाएंगे इंस्टाग्राम पर at the rate teams for in, Instagram के यूजर नेम है, तो वहाँ जाके ज़रूर फॉलो करना। विनर्स वगैरह वहीं देखने को मिलेंगे। पिछले इंडिया के मैच के विनर्स भी अनाउंस हो चुके हैं वहाँ पर। बात करते हैं अपने सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की कि कौन कौन से हैं। देखो शिवम मावी को मैं इसलिए कंसिडर नहीं कर रहा हूँ कि उन्होंने भाई चार विकेट निकाल लिए पिछले मैच में तो सब बनाएंगे। शिवम मावी को इसलिए कंसिडर कर रहा हूँ क्योंकि अच्छी बॉलिंग करके भाई चार विकेट निकाले, इस वजह से बॉलिंग बढ़िया थी और इस मैच में भी वही दो तीन विकेट निकालने की इनसे ना उम्मीद यहाँ पर रहने वाली है। तो एक रिस्क ज़रूर है, but as a vice captain आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो इनको, चाहे फर्स्ट बॉलिंग हो चाहे सेकंड बॉलिंग हो, जहाँ तक मैं मानता हूँ। उसके अलावा ईशान किशन और सूर्य कुमार यादव काफ़ी हद तक जो है सेफ बनेंगे। स्पेशली सूर्य कुमार यादव का परफॉर्मेंस इस ग्राउंड पर बहुत ज़्यादा बढ़िया रहा है। मतलब ऐसा है ना कि पिछली चार पांच जो इनिंग रही है उसमें हर इनिंग में सूर्य कुमार यादव ने इस ग्राउंड पर खेलते हुए रन बनाए हैं। सो इस वजह से बाकी ईशान किशन का फॉर्म अभी काफ़ी ज़्यादा बेहतर चल रहा है। बात करें हमारी जो आज के लिए My11Circle की टीम रह सकते हैं, और आपको बता दूं कि My11Circle पर आपको जो है चमचमाती हुई गाड़ी मिल रही है, तो अगर जीतनी है जल्दी से जाके My11Circle का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डाउनलोड करना, मैं कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना। फर्स्ट प्राइस एसयूवी है आपके लिए और ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश भी है जो आप कोई भी अमाउंट डिपॉजिट करते हो तो, ठीक है। तो ये दो चीज़ें, तो भाई ध्यान से जल्दी से आके डिपॉजिट करो और अपनी गाड़ी जीतने का प्रबंध करो फटाफट से। विकेट कीपर सेक्शन की बात करें, ईशान किशन है, कुशल मेंडिस है, दो को रखा है। अब यहाँ से पाथुम निशान का है क्योंकि और कोई बेटर ऑप्शन नहीं है। राजपाक्षा हुए, चरित असलान को, वो मेरे को पाथुम निशान का से भी थोड़े एकदम डाउन लग रहे हैं इस वजह से। बाकी उसके अलावा शुभमन गिल, सूर्य कुमार यादव, हार्दिक पांड्या, हसरंगा, दसुन शनाका है, और शिवम मावी, हर्षल पटेल, उमरान मलिक। अब यहाँ से मैंने तीक्षणा हुए, मधुशंका हुआ, उनको ट्राई नहीं किया है। अगर आप उनको लेना हो तो भाई दसुन शनाका को करना ड्रॉप, और उस केस में फिर यहाँ से आप जो उनको पिक कर लेना, मतलब कि यहाँ से जो दूसरे प्लेयर्स निकल कर आते हैं, तीक्षणा हुए या मधुशंका हुए, किसी एक को बहुत ज़्यादा मत ले लेना कि तीक्षणा भी रख लिया, मधुशंका भी रख लिया, सबको रख लो, तो फिर वो एक बड़ी दिक्कत हो जाएगी। क्योंकि मेरे को नहीं लग रहा है स्पेशली बैटिंग फर्स्ट करते हुए कि इंडिया की बहुत ज़्यादा विकेट जो है यहाँ से गिरने वाली है। स्पेशली सूर्य कुमार और ईशान किशन यहाँ से परफॉर्म कर सकते हैं। सो कैप्टन क्या मैंने ईशान को, कैप्टन आप सूर्य कुमार भी जरूर ट्राई कर सकते हो। वाइस कैप्टन के लिए हम गए हैं शिवम मावी के साथ में। और हाँ, ग्रैंड लीग में एक कॉम्बिनेशन जरूर ट्राई करना, ईशान किशन को कैप्टन, और वाइस कैप्टन सूर्य कुमार यादव को करने का। तो ये हो जाती है टीम एंड सारी चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है तो फटाफट से जो है चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है वो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा। सभी अपडेट्स हुई, टीम्स हुई, वहाँ पर गिव अवेज हुए, आपको वहाँ देखने को मिलते हैं, तो मिस बिल्कुल नहीं करना है, जल्दी जाके ज्वाइन कर लो। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।